दोस्तों, ड्रीम इस्ट्टुटुट के ओनलाइन प्रेट्फॉर्म पर आपका एक बार फ्रेसे स्वागत है, आज अपन बात करेंगे पसो की नाडीदर, सोसंदर, तापमान, संभोग किरिया, प्रसव किरिया, आधी के बारे में क्या-क्या प्रशन पूचे गए थे आज द अगला प्रशने, बकरी का गर्वकाल होता है, 152 से 153 दिन होता है, 114 दिन होता है, 147 से 148 दिन या 140 से 145 दिन, तो याद रखिए, बकरी का गर्वकाल भेड के गर्वकाल से तोड़ा ज़्यादा होता है, तो जैसे बात करते हैं, तो 155 दिन क्या स्वास मानते हैं, अपन 5 म लेकिन अलग-अलग बात करते हैं तो बेड का हो जो होता है वो लगबग 147 Casey對吧 175 दिन वाला बखरी का हो जाएगा और ऑगर हैं चाहिए और साधरन दोनों का साथ ने पाश्छा जाता है तो आप Pascมा दस दिन होता है गाई का नो मा नो दिन था बकरी का बताई दिया मैंने आपको बेड़ का बताई दिया अपने सुर का 114 दिन होता है उसके बाद उट का जो बात करते हैं तेरा मा तेरा दिन होता है गोड़ी का ग्यारा मा ग्यारा दिन होता है कुतिया का लगबग दो मा दो द को क्या कहते हैं जिस नर बेड का बद्याकरण कर दिया जाता है उसे क्या कहते हैं उसे विडर भी कहते हैं और रेंट भी कहते हैं याद रखना विडर भी कहते हैं और रेंट भी कहते हैं लेकिन अगर विडर आप्शन में नहीं हो तो विठर भी बोलते हैं लेकिन विडर समू भी फ्लोक केलाता है और बेड का समू भी फ्लोक केलाता है तो ए वाला option राइट हो जाएगा अगला देखे सात्वा ड्रो किस पसू का समू केलाता है ड्रो तो ड्रो केलाता है सुर का समू ड्रो केलाता है सुर का समू ड्रो केला रहता मुर्गी और बेड का जो समू था वो फ्लोक केला रहाता, तो यह सूर हो जाएगा ड्रो, बद्याकरत किया हुआ मुर्गा क्या केलाता है, तो बद्याकरत जो किया हुआ जो मुर्गा होता है, वो केपन केलाता है, यह याद रखना है, बद्याकरत किया हुआ मुर्गा केपन केलाता है, आपके सामने आजाएं नहीं किया गया हो जिसको आप प्रजनन के लिए रखोंगे वो क्लाएगा कूकिया रोस्टर और जिसका बद्यकरन कर दिया जाएगा वो केलाएगा केपन कर दो हो जाएगा चाली सेfires बिजिएगा तो यह हो जाएगा बेंश की 60-80 आएगा सुवर, 70-80 आएगा बेड़ोर बक्रियों की हो जाएगी सुवर का नौजाद जो बच्चा होगा, सुवर का नौजाद बच्चा के लाता है पिगलेट गोड़ी की सोसंदर होती है, तो गोड़ी की जो सोसंदर होती है वो 8-12 प्रती मिनट होती है और यह तो इगरिक इसके प्रशुदन साइक की बरती में भी आया होगा है, 8-12 हो जाएगा गाई का तापमान कितना होता है तो गाई का तापमान 101.5 डिगरी फारिनाइट होता है बेड का नवजाद बच्चा क्या केलाता है तो बेड का नवजाद जो बच्चा होता है वो लेम केलाता है याद रखना बेड का नोजाद बच्चा लेम केला रहा है, भकरी का किड केला रहा है, मुर्गी का चिक केला रहा है और सुर का पिगलेट केला रहा है, तो इसके अंदर जो आंसर होगा वो बेड में लेम आ जाएगा, मुर्गी के सरीर का तापमान होता है, तो मुर्गी के सर प्रशन देखे आप सुवर की नाडी दर ही पूँच ली तो सुवर की नाडी दर आ जाएगी 60-80 प्रती मिनट बेड का गर्वकाल कितना होता है तो बेड का गर्वकाल मैंने आपको बताया बकरी के गर्वकाल से छोटा यानि 147-148 दिन आंसर हो जाएगा टपिंग की किरिया किसकी संबोग किरिया को कहते हैं तो बेड की संबोग किरिया को टपिंग कहते हैं जबकि गाई की बकरी की इनकी सब्की जो उती होती उसको सर्विंग बोला जाता है उंट वाली को केपोलेशन बोलते हैं तो इस वाले का उत्तर हो जाएगा बेड अगला प्रशन देखे निम्न को सुमिलित करना है आपको जो आपके सामने प्रशने निम्न को सुमिलित करना है तो सुमिलित कीजिए सुमिलित कैसे करोगे वो आप देख लो सुमेलित करने के लिए go one से तो go one की हो जाएगी यानि serving यानि पहले के अंदर हो गया C sewer की इनके अंदर हो जाएगी sewer वाली की coupling हो जाएगी तो यानि की पहले दूसरे के अंदर हो गया B और तीसरे में oot आ रहा है बेड़ वो बकरी का तापमान होता है तो बेड़ जो बकरी का तापमान होता है वो 102.5 दिगरी फारिनाइट होता है गाई का पूसते तो 101.5 दिगरी फारिनाइट मुर्गी का पूसते तो 106.5 दिगरी फारिनाइट और गोड़े का पूसते तो 100.5 दिगरी फारिनाइट हो ज तो चापने देटा बेइस की नाड़ी दर बताईये तो बेसकी नाड़ी दर होती है, 40-45 प्रति मिनट जबक instant के गाई के एसे कुर ूछते तो सुरे वाली अगर वह अपन से पूछते तो र Chemik doc अगर आज में धातें होगतicket से सुरे उंगिए उन compassion उट की शोशंदर होती है तो उट की शोशंदर होती है पास से साथ प्रती मिनट पसों में तापमान कौन से अंग से ग्याद किया जाता है पसों में तापमान ग्याद किया जाता है गुदा से अगर आप किसी कारणवस गुदा सेतर से तापमान ग्याद नहीं कर पा रहे हो तो फिर आपको योनी से तापमान ग्याद करना पड़ता है तो ये गुदा सेतर आ एक Asian oot होता है और एक Arabian oot होता है तो ये भी अपन मान सकते हैं और तो इसके अंदर कुन सा ओopson रॉइट होगा वह देखते हैं, oot को मुक्यत है किस के अधार पर दूढ़ों उतपादर के अधार पर नहीं, gul-s humanities शेत्रों के आदार पर नहीं कुबड के आदार पर कुबड के आधार पर खेत्रों हो फिर दोनों मानते गाई को किसके आदार पर विवाजन किया गया है तो गाई को देखो पहला है दूद पादन के आदार पर गुण सुत्रों के आदार पर कुबड के आदार पर कुबड वो शेत्र के आदार पर तो वाटर भूफेलो और कीचड जो दोनों मतन कलाता है किसी कारणवाश यदि पंतू का तापमान गुदा शेत्र नहीं किया जासके तो किस बाग से ग्यात किया जाता है तो देखो अगर तापमान आप गुदा शेतर से ग्याद नहीं कर पारे हो तो आपको तापमान योनी वाले बाग से ग्याद करना पड़ेगा, ये भी आपको याद रखना है, तापमान योनी वाले बाग से ग्याद में करना पड़ेगा, अगला देखे, पानी वाली बेस में गुनसुत्रों की संक्या होती है 50 जब किचड़ वाली बेस में गुनसुत्रों की संक्या होती है 48 अगर अपन बेड में बात करते हैं तो बकरी में बात करते हैं तो 60 होते हैं तो यहां पे जो उत्तर होगा पानी वाली में 50 हो जाएगा किचड़ वाली बेस में गुनसुत्रो की संक्या 48 हो जाएगी गाई में गुण सुत्रों की संक्या कितने होती है तो गाई में गुण सुत्रों की संक्या होती है 60 पसो में नाडी दर ग्यात करते हैं प्रती सेकिंड के इसाब से प्रती मिनट के इसाब से प्रती दिन के इसाब से इन में से कोई नी तो गाई बेस के अंदर जो नारी दर हो यह सोसंदौर हो यह तो यह देखो अपने पास प्पन अप्शन में तो यह पॉन्जाब हर्याडा में मुर्रह बेस होती इससे ब्लैक डाइमेंड यानि की काला सोना भी आजाता है तो वेसे ही इसका मासफ भी बहुत ज़्यादा फिरमस है तो उसको बपन या केराभीब के नाम से भी जाना जाता है अगला देखे मीडियल कॉक्सीजियल आर्ट्री से किन पश्वों में नाड़ी दर गयाद करते हैं गोवन्स में बेड़ो बक्री में उंट में एवसी दोनों में तो देखो मीडियल जो कॉक्स अगला देखे 38 किस पसु के समु को ड्रोग आ जाता है गाई के को बक्री के को सुवर को गोडे को किस पसु के समु को ड्रोग आ जाता है तो यह पहले भी आ चुका है सुवर के समु को ड्रोग आ जाता है बक्री का मास क्या केलाता है तो बक्री का मास केलाता है चेवन बिले भी आ चुका है कुरी तो परिवर्टन होता है कि बेड़ की जो संभुग किरिया हुता है इसको brewingいます कि पस्तों में दो बारपिवर्टन होता है् थो देखो रसी करहिए उंट एक मात रेशा पस्तों है जिसका सरी का चास्तों में दो वार परिवर्टन होता है वेसे तो उसका तापा 97.6 से लेकर 99 तक होता है दोपर में सबसे ज़्यादा होता है सुबग कम होता है दोपर गर्मी में ज़्यादा होता है और साम को वापस कम हो जाता है तो यह याद अतना दो बार जो परिवर्तन होता है वो उट के अंदर ही होता है तो ये अपना ओंट ऑप्सन राइट हो जाएगा अगला देखे गाई वो बेस में नाडी दर किस इस्तान से ग्याद की जाती है तो उपर आ चुकाता है ये मेडियल कॉक्सीजियल आर्टरी से ग्याद करते है नवजाद बचले का मास क्या केलाता है तो नवजाद बचले का जो मास होगा वो वील केलाता है पूरक किस पस्व का मास केलाता है तो सूर का मास पूरक केलाता है लेकिन सूर का जो नमकीनी मास होता है उसको बेकन कहा जाता उसके बाद अगला देखिए पस्व में नाडी दर बढ़ने को क्या कहते हैं तो नाडी दर बढ़ने को टोकी काडिया कहते हैं और नाडी दर गटने को बोलते हैं ब्रेडी काडिया नाडी दर बढ़ रही है और गट रही है यानि सामाने जो नाडी दर थी उससे बढ़ने को अगर सामने से अधिक तापमान यूए पर हाइपर-थरमिया के लाएगा इस लिए इसमें नाडी दर बढ़ने को टोकी-खायडिया कहा जाता है निम्में से कौन सा कतन सही नहीं है घोडे का तापमान गाई के तापमान से कम होता है तो होता है ना गोडे का अतावमान 100 degree Fahrenheit था और गाई का अतावमान 101.5ड ता तो यानि कि ये वाला तो सही है गलत कौनसा है वो आपको बताना है उसके बाद अगला देखे अगला प्रस्ण गयानि अगला पॉइंट क्या था इसका पहला तो वो था दूसरा देखे, दूसरा वह आपसे कहरा है कि गाई की नाड़ी-दर बेस की नाड़ी-दर से अधिक होती है हाँ होती है न क्योंकि गाई की नाड़ी दर 40-50 थी जब कि बेंस की तो 40-45 थी तो यानि ये भी सही है तीसरा देखे बेंस की सोसंदर गाई की सोसंदर से अधिक होती है नहीं होती है गाई की सोसंदर जादा होती है क्योंकि गाई की सोसंदर्ती 20-25 प्रती मिनट जब कि भेंस की जो सोसंदर्ती वो 16-18 प्रती मिनट थी तो यानि कि ये वाला option बिल्कुल गलत हो गया फिर भी चोता वाला भी अपन पढ़ लेते हैं बेड का गर्बकाल गाई के गर्बकाल से कम होता है सही होता है क्योंकि देखो बेड का गर्बकाल 47-168 दिन बकरी का गर्बकाल 153 दिन आपने पढ़ा है तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा सिर्फ ये बीच वाला जो तीसरे नमर का उतर है गलत है क्योंकि बेज की सोसंदर गाई की सोसंदर से अधिक होती है ये गलते बेस की सोसंदर खब होती है और गाई की जादा होती है तो सीवाला राइट हो जाएगा अगला आजाएए मुर्गी की प्रसव किरिया क्या केलाती है मुर्गी की प्रसव किरिया केलाती है लेंबिंग, किडिंग, लेंग या हेचिंग या फोलिंग तो फोलिंग तो प्रसो किरिया गोडी की केलाती है लेइंग यहेचिंग केलाती है मुर्गी की किडिंग केलाती है बकरी की प्रसो किरिया और जो बेड़ होती है उसकी प्रसो किरिया केलाती है लेंबिंग अगला देखे पसों में नाडी दर गटने को क्या कहते हैं तो नाडी दर गटने को ब्रेडी काडिया बोलते हैं जब कि बढ़ने को टोकी काडिया बोलते हैं तो पसों में जो नाडी दर बढ़ती गटने हैं गट्टे को ब्रेडी काड़िया और बढ़ने को ट्रोकी काड़िया बेड का नवजात बच्चा केलाता है तो बेड का नवजात बच्चा लेम केलाता है बकरी का किड केलाता है मुर्गी का चिक केलाता है और सुर का पिगलेट केलाता है अगला देखे मादा बेड केलाती है तो मादा बेड देखो, इू वया डेम केलाती है, रेम केलाता है बेड का नर, जो प्रजनन के लिए प्रियोग हुआ, बक केलाता है, बकरे का जो बकरिये, उसका नर, जो प्रजनन के लिए प्रियोग करें, वो बक केलाएगा, डोई या नेनी, तो ये बेड की जो मादा, प् फेरोईंंग जेता है। कुट्या को वैलीजिए भोला जाता है। घाए बेस काविव्च बोला जाता है। अगला देखें। नर बेड्र जो प्रजनन है तुँ प्रयोग किया जाता हैarleं का जाता है। तो यह भी आद रखने है उसको ँसके आप प्रयोग के लिए आपने प्रियोग किया है वो रेम केलाता है ये देखी रेम है और बक है और अगर मानलो आपने बकरी का कोई नर है जो प्रजनन के लिए रखा है तो वो बक केलाता है उसके बाद अगला देखे गोड़े की सोसंदर होती है प्रतिमिनट तो गोड़े की जो सोसंदर होती है वो 8 से 12 प्रतिमिनट होती है बेड़ का मास केलाता है तो बेड़ का जो मास होता है वो मटन केलाता है बेड़ की प्रसव किरिया क्या केलाती है तो लेंबिंग और पहले भी आया होगा है कि लेंबिंग का समन्द किस है किस पसु की मादा को सा या गिल्ट का जाता है तो जो सुर होता है उसकी मादा को सा या गिल्ट का जाता है गोडी की मादा को मेर का जाता है मुर्गी है तो मुर्गी की जो मादा होती है उसको हेन या पुलेट का जाता है बकरी की जो मादा है उसे नेनी या डोई का आ जाता है मादा बकरी को क्या जाओगे नेनी या डोई के नाम से जना जाता है इव या डेम भेड़ वाला हो गया इस्टेलिन इस्टड नर्व गोड़ा जो प्रजनन के लिए प्रियोग होगा वो इस्टिलेन इस्टड के लाएगा मेया उट जो प्रजनन के लिए रखा जाएगा वो मेया के लाएगा कुतियां की प्रसव किरिया को क्या बोलेंगे बक्री की प्रसव किरिया क्या केलाती है तो बक्री की प्रसव किरिया केडिंग केलाती है निम्ने में से किस पसू की सोशंदर सबसे कम होती है तो देखिए गाई भी आपके पास है बेस भी है बेडो बकरी भी है और गोडा है इन में से सबसे कम जो सोसंदर होगी हो किसकी होगी गाई की सोसंदर तो हो रही थी 20 से 25 बेस की हो रही थी 16 से 18 बेडो बकरी की 12 से 20 गोडे की हो रही थी 8 से 12 तो इसके अंदर गोडा रायट हो जाएगा क्योंकि सबसे कम गोडे की होती है उंट में अब अध्यकरत नर प्रजनन योग्य केलाता है तो वह केलाता है महिया यह लास्ट वाला केलाता है महिया अगया नर बकरा जो प्रजनन अब अध्यकरत नर जो काम में आता है वो क्या केलाता है तो नर जो बकरा होता है जो प्रजनन के लिए रखा जाता है व के बारे में अपने बात किया